Bharat Ratna Atal Bihari Vajpayee medical college Pune की कंप्लीट फ़ी स्ट्रक्चर क्या है, आप कैसे इस चॉइस को अपनी चॉइस लिस्ट में इंटर कर सकते हैं, प्लस उसके लिए लास्ट डेट क्या है, कौन-कौन से स्टूडेंट्स का अपग्रेडेशन पॉसिबल है, कट ऑफ कितना डाउन जाएगा, उसके बारे में कंप्लीट एनालिसिस इस छोटे से वीडियो में आप Medica Wing के साथ बने रहिए। गाइस, महाराष्ट्र की state common entrance cell Maharashtra Mumbai NEET UG 2021 state की जो काउंसलिंग चल रही है उसमें जो नोटिफिकेशन डेटेड 17 मार्च 2022 का जो नोटिफिकेशन है, notice for preference filling process for newly permitted Bharat Ratna Atal Bihari Vajpayee Medical College Pune dated 17/3/2022। Guys, इस कॉलेज की अगर हम बात करें एफिलिएशन की, देन राष्ट्रीय आयुर्विज्ञान आयोग यानी नेशनल मेडिकल कमीशन की जब हम डिटेल देखते हैं तो वहाँ पर ये कॉलेज ऐड है MBBS के लिए Bharat Ratna Atal Bihari Vajpayee medical college Pune. और यहाँ पर 2022 के ये जो इंसेप्शन है ईयर कॉलेज का वो 2022 है, लेकिन यूजी की काउंसलिंग 2021 की 2022 में हो रही है। डिफरेंट कोर्ट के काफ़ी सारे डिसीजंस थे जिसकी वजह से डिले हुआ था। डिले होने के बाद इस कॉलेज में अगर हम परमिशन की बात करें देन 2021-22 सेशन के लिए इसमें 100 सीट का परमिशन है और ये अप्रूवल मिला है 9 मार्च 2022 को Bharatratna Atal Bihari Medical College जो कि Pune में है। PMC मेडिकल कॉलेज, राइट, ये म्यूनिसिपैलिटी कॉरपोरेशन ऑफ Pune यानी Pune Municipal Corporation का ये कॉलेज है। और इस कॉलेज की अगर हम फीस स्ट्रक्चर की बात करें P M C dot G O V dot in पर जब आप विजिट करेंगे वहां पर click here to view fees structure है और फीस स्ट्रक्चर कंप्लीट अभी आपके सामने आप देख पा रहे हैं। यहाँ पर ट्यूशन फीस ओपन कैटेगरी के लिए six lakh thirty six thousand three hundred sixty four, V J N T category के लिए ट्यूशन फीस जीरो है, ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के लिए three lakh eighteen thousand one hundred eighty two, S C S T के लिए जीरो, ओ बी सी के लिए three lakh eighteen thousand one hundred eighty two and institutional quota. यहाँ पर जो चॉइस फिलिंग के लिए महाराष्ट्र स्टेट ने ऑप्शन दिया वहाँ पर आप इस कॉलेज को इंस्टीट्यूशनल प्लस जो नॉर्मल 85 स्टेट परसेंट कोटा होता है उसमें दोनों में आप फिल कर सकते हैं। लेकिन एक बात का ध्यान रखिए, अगर आप इंस्टीट्यूशनल कोटा में इसको फिल करते हैं कॉलेज मिलने की प्रोबेबिलिटी नो डाउट बहुत ज़्यादा होगी, लेकिन यहाँ पर फीस बहुत ज़्यादा होगी। ट्यूशन फीस 19 लाख है, राइट, और इसके अलावा बाकी के जो डेवलपमेंट फीस है, हॉस्टल फीस, ये सब मिला देंगे तो इंस्टीट्यूशनल कोटा में ये फीस किसी भी कैटेगरी के स्टूडेंट क्यों ना हो उनके लिए इक्कीस लाख अस्सी हज़ार रुपये टोटल पर ईयर का एक्सपेंस आएगा। लेकिन बाकी 85% जो स्टेट कोटा होता है उसमें अगर हम बात करेंगे देन जनरल के लिए ये फीस है सात लाख तैंतालीस हज़ार छः सौ और वहीं पर बीजे एन टी कैटेगरी के लिए एक लाख एक हज़ार दो सौ छत्तीस, ई डब्ल्यू एस के लिए तीन लाख तिरानबे हज़ार छः सौ, एस सी एस टी के लिए सैंतीस हज़ार छः सौ रुपये, ओ बी सी के लिए चार लाख उन्नीस हज़ार चार सौ अट्ठारह और इंस्टीट्यूशनल कोटा में सारी कैटेगरीज के लिए फीस जो लगेगी वो है इक्कीस लाख अस्सी हज़ार रुपये। गाइज, अब इसका जो नोटिफिकेशन है महाराष्ट्र की स्टेट की अथॉरिटी की ओर से दिया गया, ये नोटिफिकेशन है राइट डेटेड सेवनटीन्थ मार्च 2022 का, और इसमें कई सारी चीज़ें बहुत ही क्लियरली मेंशन है कि ये कोड अगर आप इंटर करना चाहते हैं, कॉलेज का कोड है 1157, Atal Bihari Vajpayee Medical College and Teaching Hospital Pune, college code 1157। In the preference already filled using his her login ID. आप अपने लॉगिन आईडी का यूज़ करके अगर आपने प्रेफरेंस पहले फिल किया है देन आप इसको एडिट कर सकते हैं, इस कॉलेज को आप ऐड कर सकते हैं। इस कॉलेज को आपको वहाँ पर ऐड करना है जहाँ पर कि आप चाहते हैं। हालांकि जो कॉलेज आपका अलॉट हुआ है, महासीटी की ओर से ये कहा गया है कि जो आपका कॉलेज अलॉटेड है उसके पहले आप इसको फिल करिए अगर आप इसमें जाना चाहते हैं तो, राइट। ऐसे स्टूडेंट जिनको कि फर्स्ट राउंड में अलॉटमेंट हुआ था और फर्स्ट राउंड में अलॉटमेंट होने के बाद वो सारे लोग स्टेटस रिटेंशन फॉर्म भर चुके थे, उस केस में अगर आप इस कॉलेज को ऐड करना चाहते हैं देन आपको ऑनलाइन ही स्टेटस रिटेंशन फॉर्म को कैंसिल करने का रिक्वेस्ट देना पड़ेगा। लेकिन उसके बाद अगर इस कॉलेज को आप फिल नहीं करते हैं चॉइस फिलिंग में, देन ऑनलाइन जो आपने स्टेटस रिटेंशन फॉर्म कैंसिल करने के लिए भरा है, अगर आप कॉलेज को चॉइस फिलिंग में नहीं डालते हैं देन वो आपका कैंसिल माना जाएगा, वो वैलिड नहीं होगा, राइट। जो भी फीस स्ट्रक्चर है इस नोटिस में दिया गया है कि वेबसाइट पर अवेलेबल है। फीस स्ट्रक्चर के बारे में हमने आप लोगों को बता दिया। ये जो फैसिलिटी है अवेलेबल होगी 19/3/2022 से लेके 22/3/2022 तक up to 8 PM server time, यानी 22 मार्च 2022 तक रात 8 बजे तक आप इस चॉइस फिलिंग को अगर आप चाहें तो चेंज करके अपनी चॉइस लिस्टिंग में डाल सकते हैं। कट ऑफ के बारे में बात करें गाइस, थोड़ा सा डाउन जरूर होगा क्योंकि नया कॉलेज है, ऐड हुआ है और यहाँ पर प्राइवेट कॉलेजेस में ऐसे स्टूडेंट जो डिफरेंट कॉलेजेस में अलॉटमेंट जिनका हुआ था या फिर कई सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो बॉर्डर लाइन पर थे जिनको कि अलॉटमेंट नहीं हुआ, उस केस में इस नए कॉलेज के आ जाने के बाद नो डाउट कट ऑफ में अंतर आएगा, कट ऑफ और डाउन होगी, जो कि 2021 की सेकेंड राउंड में जो कट ऑफ गया था उससे 4 से 5 नंबर और नीचे आने की उम्मीद है डिफरेंट कैटेगरीज के लिए कट ऑफ में। सो गाइस, अगर आपने लॉक नहीं किया अभी तक, 22 तारीख तक लास्ट डेट है, आप इसको लॉक कर सकते हैं, राइट। आपका कोई क्वेश्चन होता है, आप कुछ पूछना चाहते हैं, आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं या फिर स्क्रीन पर जो नंबर हो शो हो रहा है इस नंबर पर आप हमें व्हाट्सअप भी कर सकते हैं। मॉपअप राउंड में क्या रहेगी कट ऑफ ऑल इंडिया के, उसके बारे में नेक्स्ट के वीडियो में डिटेल में डिस्कशन करेंगे। आप Medica Wing के साथ बने रहिए। चैनल पहली बार विजिट कर रहे हैं, अभी तक आपने इसको सब्सक्राइब नहीं किया, इसको सब्सक्राइब जरूर कीजिए ताकि फ्यूचर के जो अपडेट्स हैं neet 2021 की काउंसलिंग प्लस 2022 के एग्जामिनेशन को लेकर वो आपको नॉन स्टॉप लगातार मिलते रहेंगे। Medica Wing की ओर से मैं अमित आप सबके लिए ये सारी इन्फॉर्मेशन लेकर आया था। आप चैनल का कंटेंट अगर पसंद करते हैं देन आप इसको लाइक जरूर कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। बने रहिए Medica Wing के साथ। Thank you for watching Medica Wing. Thanks a lot.